तुरके की राजधानी अंकारा में मौजूद तुरकी एरोस्पेस और रक्षा कमपनी तुसास पर आतंग की हमला क्या गया है बड़ी खबर इस वक्की आ रही है इस आतंग की हमले में कई लोगों के मौत और कई लोगों के घायल होने की सुचना है हलाकि इस हमले ने 26-11 मुंबई में हुए हमले की याद दिला दी है तुरके के आंतरिक मंत्री सोशल मीडिया एक्सपर इसकी पुष्टी कर चुके है बड़ी खबर इस वक्की आ रही है तुरके के राजधानी अंकारा में मौजूद तुरकी एरोस्पेस और रक्षा कमपनी तुसास पर आतंग की हमला हुआ है ये CCTV फुटेज आप देखिए आपके टेलविजन स्क्रीन पर आप देख सकते हैं जहां एक शक्स हमला करते हुए नजर आ रहा है और लगातार हमले कर रहा है तुरके के आंतरिक मंत्री ने कहा है कि तुरके एरोस्पेस और रक्षा कमप है एक बार फिर से वो ब्लाक डे इस हमले को देखने के बाद यादा गया है अली येरलिकाया ने राजजानी अंकारा में बाहरी इलाके में मौझूद तुरके एरोस्पेस इंडस्ट्री पर हुए हमले के बारे में और जानकारी नहीं दी है फिलाल उन्होंने सोशल मीडिय पोस्ट में लिखा तुरके एरोस्पेस इंडस्ट्री अंकारा सुभिधाओं के खिलाफ एक आतंकवादी हमला किया गया है हाला कि अभी तक किसी भी आतंकी संगचन की तरफ से सातंकी हमले की जिम्मदारी नहीं ली गई है तुरके की मीडिया ने अंकारा में मौझूद दी है तुरके की मीडिया में घटना स्थलपार गोलिबारी के फुटेज दिखाए गए है ये एक आतंकी हमला है जिसमें काई लोगों के मरने की खबर आ रही है तस्वीर आप देखिए तस्वीर देखिए जहां एक शक्स हमले कर रहा है और खतरनाक मंजर हो चुका है कितन की हमला किया गया था दुरभागिसे हमारे पास शहीद और घाय लोग भी है विसफोट और उसके बाद हुई गुलिबारी का कारण साफ नहीं है कुछ मीडिया रिपोर्ट में दावा किया गया है कि आत्मघाती हमला हुआ था तुरकी की सरकारी मीडिया ने बताया कि एमर् एरो स्पेस और रक्षा कमपनी टुसास पर आतंग की हमला किया गया है ताबर तोड हमले किये गए है और उसमें कई लोगों के मौत और घायल होने की खबरे मिल रही है पुकता आकड़ा अब तक नहीं सामने आ पाया कि कितने लोगों की मौत हुई और कितने घायल है लेकिन बहुत जल्द ये भी पता चल जाएगा अलाकि अब तस्वीरों को देखिए तस्वीरे जग जोर देंगी जड़ा देंगी आपको भारत में हुए मुंबई के 26 ग्यारा का वो दिन याद आ जाएगा जब यहाँ पर भी इस तरीके का हमला हुआ हलाकि एक बार फिर यहाँ पर ऐसी ही तस्वीर तुरके की राज़ानी अंकारा में देखने को मिली है